नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करेंगे कक्षा छः के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक के अंतर्गत आने वाले अध्याय आठ की, जिसका शीर्षक है दशमलव और ये प्रश्नावली है आठ दशमलव चार। सबसे पहले हमेशा की तरह बात करेंगे प्रश्न क्रमांक एक की, और प्रश्न क्रमांक एक हमारे सामने दिया है निम्न को घटाओ। इसमें सबसे पहला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक ए पहले का। इसमें लिखा हुआ है हमारे सामने रुपए बीस दशमलव पचहत्तर यानी बीस रुपये पचहत्तर पैसे में से हमें अठारह रुपये पच्चीस पैसे को घटाना है। तो सरल तरीका घटाने का जो हमें आता है, क्या करते हैं हम हम सबसे पहले तो वो संख्या लिख लेते हैं जिसमें से हमें घटाना है, और उसके नीचे वो संख्या लिख लेते हैं जिसको हमें घटाना है। इसी तरह से करते हैं ना हम, और फिर हम सरलता से इसको घटा देंगे। पाँच में से पाँच गया शून्य बच जाएगा, सात में से दो दो गया पाँच बच जाएगा, और दशमलव का दशमलव आ जाएगा दो अंकों के बाद में, जैसा कि प्रश्नों में भी दिया हुआ है। और फिर बीस में से अठारह गए तो आप जानते हैं कि दो बचते हैं। तो जो हमारा जवाब है वो क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा रुपए दो दशमलव पाँच शून्य। ठीक है, ये हमारा उत्तर हो गया। इसी तरह से हम इसमें बी वाला भी हल कर लेंगे। बी वाला भी बस ऐसा ही कुछ दिया है, 250 मीटर में से हमें दो सौ दो दशमलव पाँच चार मीटर को घटाना है। तो भाई 250 मीटर में से घटाना है, दशमलव शून्य शून्य भी लिखना है क्योंकि दशमलव के दो अंकों तक के मान दिया है यहाँ पे, है ना, इसी प्रश्न के दूसरी संख्या में। फिर दो सौ दो दशमलव दो सौ दो दशमलव पाँच चार को घटाना है। ठीक, अभी घटा देते हैं भाई। अब देखिए यहाँ पे तो ऐसा है कि ये दस में से चार, ये दस हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, ये भी नौ हो जाएगा, और ये पाँच की जगह चार हो जाएगा, है ना। दस में से चार गया छः बचेगा, नौ में से पाँच गया चार बचेगा, नौ में से दो गया सात बचेगा, चार में से शून्य गया चार बचेगा, दो में से दो गया शून्य बचेगा, यानी सैंतालीस दशमलव चार छः मीटर, है ना, ये आया। तो ये जो है हमारा उत्तर यहाँ पर हो जाएगा कितना, सैंतालीस दशमलव चार छः मीटर। इस तरह से ये आपका उत्तर हो गया। अब सी वाले पे आते हैं। सी वाला प्रश्न क्या दिया हुआ है, लिखा हुआ है आठ दशमलव चार में से हमें घटाना है कितना, पाँच दशमलव चार शून्य। अभी घटा देते हैं, देखिए ज़ीरो आ गया तीन, है ना, तो रुपए तीन, ये जो है हमारा यहाँ पे उत्तर आ गया। अब डी वाले पे आते हैं। डी वाला क्या दिया है, डी वाला है कि पाँच दशमलव दो शून्य छः किलोमीटर में से हमें दो दशमलव शून्य पाँच एक किलोमीटर घटाना है। ठीक है, अभी घटा देते हैं। छः में से एक गया पाँच और बीस में से पाँच गया पंद्रह, पाँच में से दो गया तीन दशमलव एक पाँच पाँच। तो यही जो है हमारा क्या है, उत्तर है।
इतने किलोमीटर। इस तरह से। अब ई वाले पे आते हैं। ई वाला प्रश्न हमारे सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, क्या लिखा हुआ है? दो दशमलव एक शून्य सात किलोग्राम में से शून्य दशमलव तीन एक चार किलोग्राम हमें यहाँ पे घटाना है। ठीक, तो अभी इसको घटा देते हैं। सात में से चार गया तीन बचेगा, और दस में से एक गया तो नौ बचेगा, फिर दस में से तीन गया तो कितना बचेगा? सात दशमलव एक में से शून्य गया तो एक बचेगा। इतना ही आएगा ना, ये आ जाएगा हमारा जवाब किलोग्राम में, इस तरह से। तो ये हमारा पहला प्रश्न हो गया है। अब आगे बढ़ते हैं, इसी प्रश्नावली में बात करते हैं प्रश्न क्रमांक दो की। प्रश्न क्रमांक दो हमारे सामने है, मान ज्ञात कीजिए। अब मान ज्ञात कीजिए में पहला वाला है ए वाला, क्या दिया हुआ है हमें? नौ दशमलव सात पाँच छः में से हमें छः दशमलव दो आठ को घटाना है। अभी जैसे किया था बिल्कुल वैसा ही करेंगे, बहुत सरल है। लिख देंगे नौ दशमलव सात पाँच छः, इसमें से घटा देंगे छः दशमलव दो आठ को। अभी घटा देते हैं, देखिए छः का छः आ गया, पंद्रह में से आठ गया सात बचेगा, छः में से दो गया चार बचेगा, दशमलव नौ में से छः गया तीन बचेगा, तीन दशमलव चार चार सात छः, ये हमारा इसमें जवाब हो गया बच्चों। इसके बाद में बी वाले पे आते हैं। बी वाला दिया है इक्कीस दशमलव शून्य पाँच में से घटाना है पंद्रह दशमलव दो सात, अभी घटा देंगे भाई, पाँच का हो जाएगा पंद्रह, दस का हो जाएगा, शून्य का हो जाएगा चौदह, सॉरी चौदह नहीं होगा, नौ हो जाएगा ये, है ना, एक मिनट, हाँ शून्य का हो जाएगा नौ और एक का हो जाएगा दस, दो का हो जाएगा एक। अब घटाते हैं, पंद्रह में से सात गया आठ, नौ में से दो गया सात दशमलव, दस में से पाँच गया पाँच, शून्य, पाँच दशमलव सात आठ। अब सी वाला लिखते हैं, अट्ठारह दशमलव पाँच में से हमें घटाना है छः दशमलव सात नौ, इस तरह से हमें घटाना होगा। तो अब देखिए शून्य का हो जाएगा दस, पाँच का हो जाएगा कितना, चौदह, यही होगा ना, और आठ का हो जाएगा सात। दस में से नौ गया एक बचेगा, चौदह में से सात गया सात बचेगा, सात में से छः गया एक और एक, ग्यारह दशमलव सात एक, ये हमारा इसका सी वाले का जवाब। अब डी पे आते हैं। डी वाला लिखा है ग्यारह दशमलव छः शून्य शून्य में से हमें घटाना है नौ दशमलव आठ चार सात, ठीक। तो ये जो शून्य है ये हो जाएगा दस, ये वाला हो जाएगा नौ, ये वाला हो जाएगा पंद्रह और ये जो ग्यारह है ये हो जाएगा दस, ठीक। दस में से सात गया तीन बचेगा, नौ में से चार गया पाँच बचेगा, पंद्रह में से आठ गया सात बचेगा, दस में से नौ गया एक, एक दशमलव सात पाँच तीन। तो ये जो है ये हमारा उत्तर हो गया, ठीक है। इस तरह से ये हमारा जो उत्तर है ये पूरा हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक तीन की। अब प्रश्न क्रमांक तीन हमारे सामने क्या है कि राज एक पुस्तक पैंतीस रुपये पैंसठ पैसे में खरीदता है और उसने दुकानदार को पचास रुपये दे दिए, तो दुकानदार ने उससे कितने रुपए वापस दिए। ये एक सरल सा प्रश्न है गणित का। अब देखिए इसे हम किस तरह से हल करेंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे कि दुकानदार को स्टेप बाय स्टेप हमें करना है, है ना। दुकानदार को दार को दिए गए दिए गए कुल रुपए, दुकानदार को दिए गए कुल रुपए कितने हैं? पचास, ठीक है, पचास है ना। अब मुझे बताइए पुस्तक की कीमत कितनी दी है? पुस्तक की कीमत बराबर कितनी दी है भाई? रुपए पैंतीस और पैंसठ पैसे, ठीक। अब शेष राशि कितनी बची है बताने के लिए इसको घटा देना पड़ेगा, है ना। शेष राशि कितनी बची ये बताने के लिए हमें इसको घटाना पड़ेगा। तो दस में से पाँच गया पाँच बचा, नौ में से छः गया तीन बचा, और यहाँ पर फिर नौ में से पाँच गया चार बचेगा और चार में से तीन गया एक बचेगा, ठीक है। तो जवाब आ जाएगा हमारा चौदह रुपये पैंतीस पैसे। तो आपको यहाँ पे ये लिखना पड़ेगा कि अतः, ऐसा लिखना पड़ेगा ना आपको, अतः दुकानदार ने दुकानदार ने राजू को राजू को रुपए चौदह और पैंतीस पैसे वापस किए, इस तरह से। तो ये हो गया हल। अब हम अगले प्रश्न पर आते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न क्रमांक चार लिखा है, रानी के पास अठारह रुपये पचास पैसे हैं और उसने ग्यारह रुपये पचहत्तर पैसे की एक आइसक्रीम खरीद ली। अब बताओ उसके पास कितने रुपए बचे। तो यहाँ पे भी हमें सरलतम विधि से ही हल करना है ना। यहाँ पे लिखना है क्या, रानी रानी के पास के पास कुल धनराशि, यही लिखना पड़ेगा ना, रानी के पास कुल धनराशि बराबर कितनी बची है? अट्ठारह रुपये पचास पैसे। फिर लिखेंगे आइसक्रीम की कीमत। क्या लिखेंगे? आइसक्रीम की कीमत बराबर कितनी है? रुपए ग्यारह रुपये पचहत्तर पैसे, यही है ना? ठीक है। अब हमें निकालना है शेष राशि। कैसे निकालेंगे शेष राशि बताइए? अट्ठारह रुपये पचास पैसे में से ग्यारह रुपये पचहत्तर पैसे को घटा देंगे तो बची हुई राशि निकल जाएगी, है ना? तो ये हो जाएगा दस, ये हो जाएगा चौदह, ये हो जाएगा अठारह की जगह सत्रह। दस में से पाँच गए पाँच, चौदह में से सात गए सात, सत्रह में से ग्यारह गए तो बचेगा हमारे पास में छः, छः रुपये पचहत्तर पैसे। ठीक, तो यहाँ पे आपको उत्तर में लिखना है कि अतः रानी के पास अब छः रुपये पचहत्तर पैसे बचे हैं। ठीक, इस तरह से। तो ये प्रश्न क्रमांक चार हो गया। अब आते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच पे। क्या है प्रश्न क्रमांक पाँच? प्रश्न क्रमांक पाँच दिया हुआ है कि टीना के पास 20 मीटर 5 सेंटीमीटर लंबा कपड़ा है। कितना? 20 मीटर और 5 सेंटीमीटर। उसमें से उसने एक पर्दा बनाने के लिए 4 मीटर 50 सेंटीमीटर का कपड़ा काट लिया। ठीक है, कुल कपड़ा था 20 मीटर 5 सेंटीमीटर का, उसमें से 4 मीटर 50 सेंटीमीटर कपड़ा अलग हो गया। तो अब टीना के पास कितना लंबा कपड़ा बचा है? ठीक है, ये हमें बताना है। भाई बहुत ही सरल है। देखिए सबसे पहले तो लिखिएगा कपड़े की कुल लंबाई लिखेंगे बराबर कितनी दी है हमें? 20 मीटर और 50, 5 लिखा है ना, 5 सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा बीस दशमलव शून्य पाँच मीटर। ऐसा लिख देंगे हम इसे दशमलव में, है ना, अध्याय का नाम ही दशमलव, तो हमें दशमलव में तो लिखना पड़ेगा, ऐसा लिख देंगे। फिर इसके बाद में है पर्दे के लिए, के लिए काटा गया कपड़ा, ठीक, बराबर कितना है? चार मीटर पचास सेंटीमीटर। तो इसको आप लिख सकते हैं चार दशमलव पचास मीटर, इस तरह से। तो अब अगर हमें ये निकालना है कि शेष बचा कपड़ा, क्या निकालना है? शेष बचा कपड़ा। तो क्या निकालेंगे आप, क्या लिखेंगे? आपको लिखना पड़ेगा बीस दशमलव शून्य पाँच मीटर, इसमें से आपको घटा देना है चार दशमलव पाँच शून्य मीटर। तो बचेगा कितना भाई? पाँच बचा, पाँच बचा, फिर ये उन्नीस हो गया, उन्नीस में से चार गया तो पंद्रह बचा, यानी उत्तर में आया पंद्रह दशमलव पाँच पाँच मीटर। तो आपको लिखना पड़ेगा कि अतः टीना, है ना, अतः टीना के पास, टीना के पास अब, अब कितना, पंद्रह दशमलव पाँच पाँच मीटर लंबा कपड़ा शेष है। ठीक, इस तरह से इसे हमें हल करना होगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रश्न क्रमांक छः की। क्या है प्रश्न क्रमांक छः? दिया हुआ है कि नमिता प्रतिदिन 20 किलोमीटर 50 मीटर की दूरी तय करती है। इसमें से 10 किलोमीटर 200 मीटर दूरी वह बस द्वारा तय करती है और शेष ऑटो रिक्शा के द्वारा। तो नमिता ऑटो रिक्शा द्वारा कितनी दूरी तय करती है ये हमें बताना है। बहुत ही सरल है। आप मुझे ये बताइए सरल शब्दों में कि कुल तय दूरी कितनी है, कुल तय की गई दूरी कितनी है? बीस दशमलव शून्य पाँच शून्य किलोमीटर, यही है। ठीक, अब बताइए कि बस द्वारा तय दूरी कितनी है? बस द्वारा तय दूरी बराबर से कितनी है? दस दशमलव दो सौ किलोमीटर। इस तरह से लिख देंगे हम इसे, स्पष्ट है। इसीलिए ऑटो द्वारा तय दूरी बराबर कितनी हो जाएगी? इनको घटा देंगे आप, है ना। दस में से दो गया कितना बचेगा बताइए? आठ, और उन्नीस में से दस गया तो नौ बचेगा, नौ दशमलव आठ पाँच शून्य किलोमीटर। ठीक, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा अतः, अतः नमिता ऑटो रिक्शा द्वारा नौ दशमलव आठ पाँच शून्य किलोमीटर की दूरी तय करती है, इस तरह से। ठीक है, ये हो गया। तो बस इस तरह से इस प्रश्न को हमें हल करना है। यही हमारा जो है फाइनल उत्तर हो जाएगा बच्चों इसके लिए। प्रश्न क्रमांक छः हो गया। अब आते हैं प्रश्न क्रमांक आगे दिया है एक और सातवां, है ना। सातवें के बाद में फिर कुछ नहीं है, ये अंतिम प्रश्न है। लिखा है क्या कि आकाश दस किलोग्राम सब्जी खरीदता है, जिसमें से तीन किलोग्राम पाँच सौ ग्राम प्याज है, दो किलोग्राम पचहत्तर ग्राम टमाटर है और बचे हुए आलू है, तो आलू का वजन ज्ञात कीजिए। भाई बहुत ही सरल प्रश्न है, देखिए कैसे हल होगा। सबसे पहले तो आपको ये लिखना पड़ेगा कि सब्जी का कुल भार कितना है। सब्जी का कुल भार बताइए कितना दिया हुआ है सब्जी का कुल भार। भाई सब्जी का कुल भार दिया हुआ है दस किलोग्राम। कितना दिया है? दस किलोग्राम, है ना, दस किलोग्राम। ठीक, अब कुल ग्राम भार हमने लिख लिया, तो अब बताइए प्याज का भार कितना है। प्याज का भार बराबर तीन किलो पाँच सौ ग्राम। ठीक, टमाटर का भार कितना है बताइए, कितना है टमाटर का भार? दो दशमलव शून्य सात पाँच किलोग्राम, यही दिया हुआ है। तो पहले तो इन दोनों को जोड़ लो, कितना आ गया? जीरो और पाँच पाँच सात पाँच पाँच। ठीक, ये आ गया प्याज टमाटर दोनों का भार, दोनों का भार। अब हमें क्या निकालना है? आलू, आलू निकालना है ना। तो क्या करेंगे हम, मैं आपको बताता हूँ। देखिए कैसे निकालेंगे आलू हम। इसीलिए आलू का भार बराबर कुल भार जो है दस, इसमें से हमें घटाना है क्या, इसमें से हमें घटाना है दोनों का भार पाँच दशमलव पाँच सात पाँच, दस नौ नौ नौ,
शक्कर कम डालो बिल्कुल नींबू पानी ज़्यादा हाँ नमक डाल दो क्या उससे
चार दशमलव चार दो पाँच किलोग्राम, ये हो गया कुल। तो आपको लिखना पड़ेगा अतः
कमजोरी भी बहुत है और।
आलू का वजन का वजन कितना है? चार दशमलव चार दो पाँच किलोग्राम है। इस तरह से ये प्रश्न हमारा हल हो गया और ये इसका उत्तर आ गया। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारे प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। ये प्रश्नावली को आपने बहुत अच्छे से समझ लिया होगा और आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को साझा कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी फिर आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।